हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपाली और मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं गुजरात का फेमस ऐसा दाल वड़ा जो कि साबुत हरे मूंग से बनता है। हेल्दी है, टेस्टी है, बनाने में भी बहुत आसान है। तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी कैसी है। तो इसके लिए मैंने दो कटोरी, ये कटोरी से मापा है मैंने, साबुत हरे मूंग रात भर भिगाए थे और उसके बाद उसको सुबह अच्छे से तीन चार बार पानी से वॉश करके इसकी जो स्किन है वो निकाल दी है। ज़्यादा से ज़्यादा स्किन निकालनी है, पंद्रह बीस टक्का ये स्किन रहेगी वो उतनी हमें चाहिए, बाकी निकाल दी है। उसके साथ ही बहुत सारा धनिया पत्ता वो काट के लिया है, एक इंच अदरक, नौ दस लहसुन की कलियाँ, तीन हरी मिर्च ये ली है। तो सबसे पहले ये मिक्सी में हम पीस लेते हैं। तो हरे मूंग मैंने पीस लिए हैं और ज़्यादा पेस्ट नहीं करनी, फाइन ऐसी पेस्ट नहीं करनी है हमें, थोड़ा दरदरा पीसना है। बहुत ज़्यादा दरदरा नहीं पीसना है, थोड़ा हल्का दरदरा पीसना है। बहुत ज़्यादा भी दरदरा पीसेंगे तो थोड़ा हार्ड बड़े हो जाएंगे। तो इसी तरह मैं बाकी की भी मूंग पीस लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने सब कुछ पीस लिया है और इसको अच्छे से फेंटना है जब तक ये फ्लफ़ी और लाइट ना हो जाए। तो इसी में मैं धनिया पत्ता ऐड कर देती हूँ जो कि मैंने फाइनली कट करके रखा है। बहुत सारा डालना है। हमारा बैटर अभी थोड़ा थोड़ा लाइट होने तक हमें ये फेंटना है, जितना ज़्यादा हो सके उतना फेंटना है। यहाँ पे हम baking soda, baking powder, Eno कुछ भी नहीं यूज़ कर रहे, फिर भी हमारा जो वड़े हैं ये बहुत ही स्पॉन्जी बनने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे हम बहुत ज़्यादा फेंट रहे हैं और उसकी वजह से ये बैटर ही बहुत लाइट होने वाला है, उसमें बहुत सारी एयर इनकॉर्पोरेट होने वाली है। अब इसकी जगह पे डायरेक्टली मूंग दाल भी यूज़ कर सकते हैं, मगर मूंग दाल से बैटर थोड़ा सा चिपचिपा होगा और थोड़ा टेस्ट भी अलग आएगा। यहाँ पे जो स्किन है साबुत मूंग की वो थोड़ी रह जाती है, इसलिए ये बैटर भी थोड़ा सा दरदरा रहता है और वड़े भी स्पॉन्जी बनते हैं और टेस्ट में काफ़ी डिफरेंस आ जाता है। देखिए बहुत लाइट हुआ है, उसमें झाग झाग सा आ गया है, इतना मैंने फ्लफ़ी कर लिया इसको। बहुत ज़्यादा फेंटना है। अभी हरी मिर्च, अदरक, लहसुन इसको हम थोड़ा कूट लेते हैं। तो मैंने ये मूंग के साथ नहीं कूटा है, इसको मिक्सी में नहीं घुमाया है, मैं सेपरेट इसको कर रही हूँ ताकि इसका टेस्ट थोड़ा सा अच्छे से उतरे। आप मूंग के साथ भी पीस सकते हैं, बट जनरली मैं ऐसा नहीं करती। तो उसके साथ ही एक छोटा चम्मच मैंने जीरा होता है, मतलब कच्चा जीरा जिसको भुना नहीं है मैंने, वही थोड़ा सा उसको दरदरा सा यहाँ पे पीस लिया है, वो भी इसी बैटर में डाल देते हैं। जो वड़े के टेस्ट है वो अदरक, लहसुन, मिर्ची और ये जीरा है, उसकी वजह से जो आती है टेस्ट, बाप रे बहुत मस्त आती है इसकी टेस्ट। अब ट्राई ज़रूर करना इसको। तो अब ये सब कुछ मैं मिक्स कर लेती हूँ। मिक्स करना है और साथ साथ में फेंटना भी बहुत ज़्यादा है। आप देख सकते हैं मैं कितना फेंट रही हूँ इस बैटर को।
साइड में मैंने तेल गरम करने के लिए रखा है। तेल अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए अपना। जब भी हम वड़े या फिर भजिया तलते हैं उसके लिए तेल हमेशा अच्छे से गर्म होना चाहिए। तो अभी टेस्ट के अनुसार नमक डालना है। मैं थोड़ा सा बैटर डाल के तेल चेक करें गर्म हुआ है कि नहीं। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद फ्लेम हमें मीडियम करनी है। उसके बाद ही इस वड़े को हमें तेल में छोड़ना है। हमारा तेल गर्म है, मीडियम कर लिए फ्लेम मैंने और मीडियम फ्लेम पे ही वड़े छोड़े हैं और मीडियम फ्लेम पे ही हमें ये वड़े तल लेने हैं। तेल थोड़ा ठंडा हो या फिर ज़्यादा गर्म नहीं हो तो ये वड़े हमारे बहुत ज़्यादा ऑयली बन जाएंगे, जो कि हमें नहीं चाहिए। एक बार एक साइड से पकने के बाद उसको मैं पलट रही हूँ। मैंने मीडियम साइज़ के वड़े बनाए हैं, आप अपने आ, मतलब पसंद के हिसाब से छोटे या बड़े बना सकते हैं। कितने फूल गए हैं हमारे वड़े और ये बाहर से बहुत कुरकुरे होते हैं और अंदर से एकदम स्पॉन्ज, इतने स्पॉन्ज की स्पंज भी इसके सामने बहुत हैवी लग जाएगा, इतने ये स्पॉन्जी रहते हैं, लाइट रहते हैं ये वड़े। जितना फेंटेंगे इतने ये बेटर बन जाएंगे, बहुत अच्छे बन जाएंगे। और टेस्ट तो लाजवाब आती है इसकी, बहुत ही टेस्टी आती है। तो मैं इसे चलाते हुए इसको चारों ओर से गोल्डन ब्राउन रंग आने तक इसको चलाना है। ज़्यादा डार्क नहीं चाहिए हमें, हल्का गोल्डन रंग आने के बाद हम इसको निकाल लेंगे। अब देख सकते हैं कलर कैसा आया है। तो अच्छे से ये पक चुके हैं। मीडियम फ्लेम पे मैंने इसको तला है, इसलिए अच्छे से अंदर तक ये पक जाते हैं। तो ये हमारे सर्व करने तैयार है। आप प्याज और मिर्ची के साथ या फिर चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। आपको अगर ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।